वेल्कम बैक प्यूवर्स आज हम बनाएंगे चटपटा और स्पाइसी मखाना चेउडा मखाना या फॉक्स नाट या लोटिस सीड्स इसके बहुत जादा हेल्थ बेनफिस हैं सबसे पहले हम मखाना चेउडा बनाने के लिए मखाने को ड्राय रोस्ट करेंगे और तब तक ड बुन लेंगे साथ से आठ मिनिट बुनने के बाद हम इसको अलग से निकाल लेंगे अब बारियाती है मुंफली की वनफूत काप मुंफली को हलका सा तेल डालकर अच्छे से हम बुन लेंगे मखाना हम सब जानते हैं लो इन कलेस्ट्रॉल लो इन फैट और लो इन सोडियम होने के कारण ये ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए बहुत ही अच्छा है मुंफली को भी निकाल लेंगे अब बारियाती है चने की डाल या चिवडे की जो चने की डाल है ये चिवडे में जो हम चने की डाल डालते हैं या दालिया इसको बोलते हैं वो हम डालेंगे वन अब हम बनाएंगे चटपटा मसाला, चटपटा मसाला बनाने के लिए हम लेंगे दो चमच काश्मीरे मिर्च, ये काश्मीरे मिर्च है ये बिलकुल भी तीक ही नहीं है, लेकिन ये हमारे चिवडे को बहुत अच्छा कलर देगी, ये मैं डाल रहे हूं चाट मसाला 1 टी स्प काश्मीरे मिर्च बिलकुल ही तीक ही नहीं होती लेकिन कलर बहुत अच्छा आता है चिवड़ा स्पाइसी ये नमक डाल रहे हूं स्वाद अनुसार हम चिवडे का नमक इसी मसाले में डालेंगे ये अच्छ से मिक्स करके हमारा चटपटा मसाला रेडी है मैं जो भी स्पा अब हम चिवड़े को तड़का लगा देते हैं सबसे पहले कडाई में मैं तेल ले रहे हूं तेल में हम राई डालेंगे हरी मिर्च ये ही मिर्चे हमारे चिवड़े को स्पाइसी और बहुत अच्छा टेस्ट देगी इसके बाद बारियाती कड़ी पत्ते के कुछ पत्ते डालेंगे जैसे ही राई फूटने लगती हम डालेंगे हींग सारे जो मकान्या है मुंफली है चने की डालिया है वो हम सभी तड़के में डालकर अब हम डालेंगे हमारा चटपटा मसाला अब नमक टेस्ट करके अगर आपको कम लगे तो आप नमक ये स्टेज पर आड़ कर सकते हैं अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे हमारे मसालों को मकाने के साथ और साथ से आठ मिनिट के लिए ये दीमी आज पर अच्छे से इसको बूल लेंगे साथ से आठ मिनिट हो चुके हैं मेरे मकाने का चिवडा बनके रेडी है अब हम इसमें अड़ करेंगे काले किशमिश अगर आपके पास काले किशमिश अभेलिबल नहीं है तो आप नॉर्मिल किशमिश भी अड़ कर सकते हैं मखाना वेट लॉस के लिए बहुत ही अच्छा होता है आपको ये बहुत चिवडा आपको कैल्शिम मेरेच होने के कारण आपको पोन के लिए भी ये गुणकारी है आपने देखा ये मेरा चुड़ा बनाने का तरीका कितना आसान था आप भी जरूर बनाई है और आपके अन्वा मेरे साथ जरूर शेयर कीजे बाई